हाय फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, आज हम इनको बताएंगे कि half clutch पे ब्रेक कैसे यूज करें और अगर आप half clutch पे ब्रेक अगर यूज करते हैं तो कितना क्लच लेके आना है और आपको ब्रेक यूज करना है। जो कि इसमें 80% चालक जब वो कार को चलाते हैं ट्रैफिक में भी, तो भी उनको जो है डर लगता है और वो ट्रैफिक में कार नहीं चला पाते हैं और उनकी जो है कार बार बार बंद भी हो जाती है। तो जो टिप्स है, अगर आप इसको जान गए तो आपको ट्रैफिक में कार चलाना बहुत ही आसान होगा और बहुत ही आसानी तरीके से आप चला सकते हैं। अगर आप कार को चला रहे हैं तो आपको इसमें जो समझने वाली चीज़ है वो होता है क्लच। अगर आप लोग क्लच के बारे में समझ गए तो आपको कार चलाना बहुत ही ईजी होगा। तो आज हम इनको बताएंगे कि क्लच हाफ पे ब्रेक लगा के कार को कैसे बढ़ाना है, कि जैसे ही आप ब्रेक छोड़ेंगे कार आपकी बढ़ जाएगी। इस टिप से कार को आसानी से आप ट्रैफिक में, जाम में चला सकते हैं। तो अब चल रहे हैं, इनको हम बताते हैं कि कैसे आपको ट्रैफिक में कार को बढ़ाना है और क्या टिप्स होता है। और ये टिप्स जो है फर्स्ट और सेकंड गियर में आप बहुत ही आसानी तरीके से यूज कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि केवल क्लच और ब्रेक से कार चलाना है ना, और वो भी हाफ क्लच पे ब्रेक लगाना। और ये टिप्स अगर आप जान जाएंगे तो आपको कार चलाना बहुत ही ईजी होगा। ट्रैफिक में बहुत ही ईजी तरीके से आप कार को चला सकते हैं। तो ये भी वन गियर लगा हुआ है, ठीक, और एक पैर आपका ब्रेक पे है, है ना, और एक पैर क्लच पे है। आप क्लच को केवल वहीं तक लेके आना जहां से कार हल्की सी मूव करेगी, बस, ठीक। अब ब्रेक आप छोड़ रहे हैं तो कार क्या हो रही है, आगे बढ़ रही है। हाँ, ब्रेक छोड़िए धीरे धीरे, बस। अब फिर इतने ही क्लच पे ब्रेक लगाइए धीरे से ब्रेक, ठीक है। और ब्रेक भी जो है तेज़ी से नहीं लगाना है, ठीक है। जैसे ही आप ब्रेक छोड़ेंगे कार आपकी बढ़ जाएगी और क्लच ऊपर नीचे आपको नहीं करना है, ठीक। इसको हम बोलते हैं biting point. और जब biting point पे रहेगा, देखिए कार आपकी चल रही है, ब्रेक छोड़िए, चल रही है ना। हाँ, अब फिर इसी इतने ही क्लच पे ब्रेक लगाना है। अगर क्लच आपका ज़्यादा ऊपर आएगा तो क्या होगा, गाड़ी बंद हो जाएगी और वाइब्रेशन भी करेगी, ठीक है।
बंद हो जाएगा।
तो ये आपको किस गियर में करना है, वन गियर में, ठीक।
वन गियर में।
केवल वन गियर में ही हाफ क्लच पे और ब्रेक पे कार को चलाई जाती है, ठीक है। अब बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक है, आपको बार बार क्लच ऊपर नीचे नहीं करना है, तो आप क्या करेंगे, इसको हाफ पे रखेंगे और ब्रेक छोड़िए, देखिए अपने आप चल रही है कार, समझ में आ रहा है। अब फिर जो है ब्रेक आप लगा लीजिए, रुक गई कार। अब फिर ब्रेक छोड़िए, देखिए आराम से चल रही है कार, कोई दिक्कत नहीं।
नहीं।
ये आगे समझ में आपको।
आ गया।
और ये जो घड़घड़ाहट की आवाज़ आ रही है, जब ये क्लच आप ज़्यादा ऊपर छोड़ेंगे, हाफ से ऊपर, तभी ये आएगी। देखिए घड़घड़ाहट की आवाज़ आ रही है, ठीक है। अब फिर ब्रेक छोड़िए, देखिए अपने आप चलेगी कार, ठीक है। कार की लाइट ऑन करिए वहाँ से।
ठीक। अब जो है फिर ब्रेक छोड़िए आप, देखिए अपने आप चल रही है कार, आ रहा है समझ में?
चल रही है। हाँ। हाँ।
हाँ। और आप ब्रेक छोड़ दीजिए। अगर इतने क्लच पे आप एक्सीलेटर भी दबाएंगे तो कार आपकी कहीं भागेगी नहीं, आपको बताए थे, ठीक है। तो अब फिर हमें कार रोकना है तो आप क्लच को पहले पूरा नीचे दबा लीजिए, क्लच पूरा दब जाएगा नीचे, ठीक। अब आराम से आप लगा लीजिए ब्रेक, ठीक, रुक गई कार आपकी, है ना। अब फिर ब्रेक छोड़िए, अब फिर इसको केवल हाफ पॉइंट तक लेके आइए, जहाँ से कार हल्की सी मूव करे, बस। अब इतने ही क्लच पे आप ब्रेक लगाइए, ब्रेक, रुक गई कार, गाड़ी में घबराहट आ रही है नहीं, अब फिर ब्रेक छोड़िए, अपने आप चल रही है कार, ब्रेक छोड़ने पड़ रही है ना, हाँ। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक। क्लच हाफ पे ब्रेक कब लगाना है, जहाँ से कार हल्की सी मूव करेगी, ठीक है, उतने ही क्लच पे आपको ब्रेक लगाना है, ठीक है। अगर उससे ऊपर आप क्लच छोड़ेंगे तो कार क्या होगी, बंद हो जाएगी, ठीक। अब जो है हमें सेकंड गियर में कार को बढ़ाना है तो क्लच दबाइए नीचे पूरा फुल, पूरा क्लच दब गया, गियर सेकंड डालिए, लेफ्ट नीचे, ठीक, सेकंड गियर हो गया। अब इसमें भी वही काम करना है आपको, क्लच कहाँ तक आएगा, हाफ, हाफ पे लाइए, हाफ पे आ गया। अब इसी पे ब्रेक लगाइए धीरे से, कार को रोक लीजिए, ठीक। क्लच ना ऊपर है ना नीचे है, ठीक। अब ब्रेक छोड़िए, देखिए अपने आप चल रही है कार। बस इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि हमको क्लच नहीं छोड़ना है ट्रैफिक में। अगर आप क्लच छोड़ेंगे तो क्या होगी, कार आपकी बंद हो जाएगी, ठीक है। और क्लच हाफ पे आप एक ब्रेक लगा सकते हैं, ठीक। जब क्लच आपका ज़्यादा ऊपर रहेगा तो क्या कार क्या होगी, बंद हो जाएगी, ठीक। तो जहाँ से कार हल्की सी मूव करेगी उतने ही क्लच पे आपको ब्रेक लगाना है और ब्रेक छोड़ना है, ठीक। अगर आप यू टर्न भी कर रहे हैं तो भी आपको यही काम करना है, ठीक है। जैसे कोई गाड़ी आ गई तो half clutch पे आपका पैर होना चाहिए और एक पैर ब्रेक पे होना चाहिए, ठीक। तो जब कोई आ गया तो आपको लगा लेना है ब्रेक, ठीक। फिर ब्रेक छोड़िए तुरंत। अब फिर जब हाफ क्लच किए रहिए बस, अब ब्रेक जैसे ही छोड़ेंगे कार आपकी बढ़ जाएगी, ठीक। आगे समझ में?
ओके।
तो ये जो है बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक है, आपको बार बार क्लच ऊपर नीचे नहीं करना है, तो आप ये टिप्स कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो है क्लच प्लेट पे कोई असर नहीं आता है, है ना। केवल आपको ब्रेक छोड़ते जाना है और कार आपकी आगे बढ़ती जाएगी, ठीक है।
बढ़ जाएगी।
हम आशा करते हैं मेरा ये वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।